प्रूफ किसी को नहीं करना था, ये लड़ाई ना मेरी ही खुद की लड़ाई थी। क्योंकि जब जैसे मेरा पैर खोया ना तो कहना शुरू कर देते, पैर चला गया, अब ये कुछ नहीं कर सकती, चल भागना तो दूर की बात थी, ये चल सकती है या नहीं। क्योंकि भी ना वो लड़की को एक अलग से ही देखते। मैं, मैं मैंने भी नहीं सोचा था कि मेरे को तो चलना ही है, बट जब मुझे पता चला कि ऐसा कुछ है जिससे भाग सकते हैं, तो मैंने वो चीज़ ना अब ले ली, मतलब हाँ मुझे भागना है। जब मैं सोचती थी ना कि इसका पैर कट दिया अब तो कुछ नहीं कर सकती, मैंने कहा नहीं अब तो मैं भाग के दिखाऊंगी।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में एक रियल लाइफ हीरो मौजूद हैं। Please welcome blade runner Kiran Kanojia ji.
Thank you, I am बहुत खुशी हो रही है आपके साथ ये सेशन करने में।
सो किरण, ये जर्नी कैसे आपकी शुरू हुई? रनिंग की जर्नी से पहले आप क्या कर रही थी एंड देन रनिंग की जर्नी कैसे चालू हुई आपकी?
uh, मैं एक छोटे से फरीदाबाद सिटी में वहीं पे पैदा हुई, वहीं पे स्टडीज़ करी, uh, पढ़ाई करी। स्ट्रगल थी, फाइनेंशियली स्ट्रगल थी, बट माँ बाप का सपना था कि बच्चों को पढ़ाना है, तो उन्होंने पढ़ाया और मैं अच्छी थी पढ़ने में, तो उन्होंने मुझे कॉलेज भी करवाया। और फिर कॉलेज के बाद रहता है ना कि अब नेक्स्ट क्या, क्योंकि कॉलेज के बाद ग्रेजुएशन करना है, उसके लिए हमें अच्छे पैसे चाहिए। तो जहाँ पे हम रहते थे वहाँ मम्मी पापा जहाँ उनके घर काम करते थे, आ, मेरे पापा प्रेस का काम करते हैं और मम्मी सपोर्ट करती हैं। बट उन्होंने, हम तीन भाई बहन हैं, मैं बड़ी हूँ और मेरा छोटा भाई बहन है, बट उन्होंने हमें दिल से पढ़ाया और उनकी यही इच्छा थी कि हमारे बच्चे पढ़े लिखे, उन्हें ये काम ना करना पड़े। तो मुझे बहुत आज प्राउड फील होता है कि जो पढ़ाई उन्होंने दी और मैंने करी वो काम आई। क्योंकि जब मैं पढ़ रही थी एक स्ट्रगल था, फिर मैंने ग्रेजुएशन करी, फिर ग्रेजुएशन के बाद मुझे जॉब भी मिल गई एक अच्छी कंपनी में, टॉप आईटी इंडस्ट्री में मेरा इंटरव्यू हुआ, वहाँ पे मुझे ऑफ़र लेटर मिल गया। तो मुझे लगा कि वाह, मेरे सपने पूरे हो जाएंगे, अब मैं कमा सकती हूँ, अपने पेरेंट्स को सपोर्ट कर सकती हूँ, अपने भाई बहनों को सपोर्ट कर सकती हूँ। सो उन सब ख्वाबों को लेके मैं जीने लगी, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि पापा वेट करते थे कि दिवाली आएगी और हम नए कपड़े पहनेंगे, मतलब ये ऐसा हो लाइफ हमने ये वाली जी है। तो मतलब जब रहता है ना नौकरी लग गई और एक अलग से ही खुशी थी कि अब मैं अपने मम्मी पापा के लिए लेके आऊँगी, अपने भाई बहनों को घुमाने ले जाऊँगी, हम सारी मस्ती करेंगे। और मतलब उसी फ्लो में मैंने जीना शुरू कर दिया। मगर ये नहीं पता था कि लाइफ में ऐसा दिन आएगा कि जो ज़िंदगी ही बदल देगा। 24 दिसंबर 2011, मेरे जस्ट ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को मेरा बर्थडे होता है। एक दिन बर्थडे के पहले जब मैं हैदराबाद से फरीदाबाद आ रही थी अपना ट्वेंटी फिफ्थ बर्थडे सेलिब्रेट करने फैमिली के साथ, तो जब मेरे साथ ऐसा हादसा हुआ कि जब ट्रैवलिंग करते मेरा स्टेशन आने वाला था, मैं तैयार होके साइड लोअर एग्जिट बर्थ के पास जो लोअर बर्थ होती वहाँ बैठी हुई थी, तो सडनली दो अननोन से लड़के आए, उन्होंने बैग पुश किया।
फैमिली के साथ सेलिब्रेट करना था।
मैंने भी प्रिटेंड किया कि मैं भी मेरा बैग ले रहे हैं, क्योंकि मैंने अपनी फ़र्स्ट कमाई से गोल्ड चेन ख़रीदा था, वो उस बैग में था।
ओहो।
तो बैग तो हाथ से निकल गया और मैं ट्रैक पे गिर गई और देखा कि
पूरा वो गेट तक ले गए आपको खींच करके गए?
हाँ हाँ, जब मैं गिरी और ट्रेन चल रही थी और चारों तरफ अंधेरा था और सर्दियों का टाइम था।
टू पीपल वर देयर.
पहले मैंने उठने की कोशिश करी बट मैं उठ नहीं पाई, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे पैर में कुछ हो गया है।
आप गिरे तो पैर ट्रेन के नीचे आ गया था क्या?
ट्रेन के नीचे आए, मतलब वो ऐसे जैसे हम एक लकड़ी को तोड़ देते हैं, खून निकल रहा था, मतलब मुझे चोट लगी है, मुझे ये पता है, बट मैं खड़ी नहीं हो पा रही थी। मैंने कहा मैं खड़ी नहीं हो सकती और मुझे कौन बचाएगा। फिर मैंने चिल्लाना शुरू किया कि बचाओ बचाओ। तीन, मगर कोच में कुछ लोग थे, तीन चार कोच के बाद ट्रेन रुकी, मुझे वापस से ट्रेन में डाला। फिर नेक्स्ट स्टेशन फरीदाबाद था, फिर वहाँ से रेलवे पुलिस मुझे हॉस्पिटल ले गई। ये था कि वो मुझे एक प्राइवेट हॉस्पिटल ले गए, गवर्नमेंट हॉस्पिटल नहीं ले गए। अगर शायद गवर्नमेंट में ले जाते तो शायद और टाइम लगता, कुछ भी हो सकता था कि वहाँ पे मुझे कोई नहीं देखता, क्योंकि ट्रेन से पैर कटा था तो एकदम जो उसका जहर होता है फैलता है। तो वहाँ पे प्राइवेट हॉस्पिटल में गए, वहाँ पे फिर डॉक्टर आए। जब डॉक्टर आए तो उन्होंने देखा कि पहले बोला कि हम बचा सकते हैं पैर को, बट टाइम ज़्यादा हो चुका था। उन्होंने बोला कि नर्व्स जो हैं उसमें ब्लड फ्लो नहीं है, वो एकदम पीली पड़ गई थी। उन्होंने बोला कि अब हमें काटना पड़ेगा। तो मतलब ये सब तो मुझे फैमिली बताती है कि ऐसा प्रोसेस।
फैमिली आ गई थी वहाँ पे, फिर इन्फॉर्म कर दिया था सबने।
हाँ, फैमिली आ गई थी। हाँ जी, तो वो सब देख, ये सब प्रोसेस चल रहा था, सोच रहे थे कि रॉड डाल के टांग शायद बच जाए, वो एक उम्मीद दी थी डॉक्टर ने। बट वो टाइम जैसे जैसे बीतता गया, फिर ये तो किस्मत की बात है कि जैसे टाइम छः बजे हुआ था और इवैल्यूएशन में टाइम लगा, जैसे सैटरडे था, at the same time doctor present नहीं था, तो डॉक्टर आया दस बजे डॉक्टर आया, फिर उसने देखा, उसने बोला हाँ बचा सकते हैं, तो पेरेंट्स को एक उम्मीद आ गई कि बच जाएगी। बट फिर उन्होंने जब और एनालाइज किया, फिर कह रहे कि ब्लड फ्लो नहीं हो रहा है, नर्व्स भी पीली पड़ गई हैं, तो सर्जरी करनी पड़ेगी। बट सर्जरी करनी है तो उसके लिए फिर एक लाख रुपए पहले डिपॉजिट करना है, उसी के बाद सर्जरी स्टार्ट होगी।
और सर्जरी के बाद भी कोई श्योरिटी नहीं है कि ठीक होगा कि नहीं होगा, या फिर श्योरिटी थी कि ठीक हो जाएगा?
नहीं, मतलब पैर काट देना है ना, वो तो अंग गया मतलब।
आ, तो इवन कट करने के लिए भी वो वन लाख रुपीस डिपॉजिट करने के लिए बोला।
हाँ, वही वही एक सर्जरी थी।
ओके ओके ओके।
मतलब क्योंकि पैर ऐसे जुड़ा, जैसे स्टिक को ब्रे, ब्रेक कर देते हैं ना, जैसे लग दिखता है, वैसे बोन्स दिख रही थी, बट वो एक ब्लड फ्लो और येलो कलर में चेंज हो गया था क्योंकि टाइम ज़्यादा हो गया था, विंटर्स का सीज़न था, तो फिर उसमें और टाइम लग गया क्योंकि ऑल ऑफ सडन हमारे पास एक लाख रुपए थे ही नहीं। ऐसा नहीं है कि मैं ऑफिस में कॉल करती और इंश्योरेंस वाले तुरंत पैसे दे देते, इंश्योरेंस था मेरी कम ऑफिस में, बट वो भी अवेलेबल नहीं थे, तो इधर उधर से पापा ने जहाँ काम करते हैं वहाँ से अरेंज किया। एक भैया है अरुण शर्मा, जो उन्होंने फिर पैसे दिए। फिर उसके बाद डॉक्टर जहाँ मैं थी जिस रूम में, एक पीस ऑफ पेपर के साथ आते हैं और कहते हैं कि अब हमें तुम्हारा टांग घुटने के नीचे से काटना पड़ेगा। तो वही एक था कि मगर मैं नहीं चाहती थी, मैं सो मैं डॉक्टर्स की आइज़ में देखती हूँ, प्लीज़ मुझे बचा लो, बट मेरे पास कोई चॉइस ही नहीं था। फिर वही मैं देखती हूँ कि रात के बारह बज रहे हैं और मेरे फ्रेंड्स मुझे कॉल कर रहे होंगे बर्थडे विशेस देने के लिए, बट वो मैं नहीं ले सकती। फिर मैंने साइन कर दिया उस डॉक्यूमेंट में।
ये बर्थडे वाले दिन चल रहा है सर, बर्थडे वाले दिन सर्जरी हो रही थी।
हाँ, बर्थडे रात के, हाँ जी। तो मतलब एक ही रात में मेरी ज़िंदगी बदल गई कि एक जैसे ट्वेंटी फिफ्थ को मेरा बर्थडे था, तो मुझे लगा कि एक नई ज़िंदगी मिल गई।
उसके बाद वो जो सिक्स मंथ्स का रिकवरी फ़ेज़ था, मतलब बहुत मुश्किल था, क्योंकि मेरे में इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं अपने पैर को देखूँ कि डॉक्टर ने काट दिया है। मैं अपनी सिस्टर को कहती थी कि जब भी डॉक्टर देखने के लिए आते थे रूम में चेंज करने के लिए पट्टी, तो मैं अपनी सिस्टर को बोलती थी प्लीज़ डॉक्टर को बोलो कि यहाँ से बाहर चला जाए। मतलब इतना पेन होता था कि टच करने पे भी, और थोड़ा मेंटली और फिज़िकली माइंड में हो जाता है।
तो एक्सेप्टेंस नहीं आती है थोड़े समय तक।
एक्सेप्टेंस नहीं आ रही थी और मैं घर में बड़ी हूँ, कैसे होगा, कै, मतलब कैसे लाइफ जीऊँगी। मैंने मतलब यही सवाल आते थे कि मैंने लाइफ में क्या बुरा किया। मतलब अभी कम स्ट्रगल थी कि स्टडीज़ पढ़ने के लिए इतनी मुश्किल उठानी पड़ी, फिर पेरेंट्स से दूर जाके मैं नौकरी कर रही थी। तो मैं मेरा भी एक सपना था कि मैं अपनी फैमिली को सपोर्ट करूँ, अपने पापा को घुमाऊँ, उनके लिए उन उनको भी खुश रखूँ। मगर ज़िंदगी में कुछ और ही लिखा था। जब मेरा टांग कट गया तो मुझे लगा कि मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई, अब मैं दोबारा नौकरी कर पाऊँगी या नहीं कर पाऊँगी मुझे नहीं पता था। मैं बाहर जा पाऊँगी मुझे नहीं पता था। लोग मुझे एक्सेप्ट करेंगे मुझे नहीं पता था। बस मैं यही सुनती थी कि लड़की है, ज़िंदगी बर्बाद हो गई, अब क्या होगा, अपने पेरेंट्स पे की सहायता से ही जी पाएगी। वही एक चार दीवारी में यही क्वेश्चंस सुनने को मिलते थे। मगर मेरे मम्मी पापा का पूरा सपोर्ट था। मेरे पापा कहते हैं कि जान बची तो लाखों पाए। उनको कहीं ना कहीं ये उम्मीद थी कि मेरी बेटी बच गई, पैर नहीं है तो क्या।
यस।
उन्होंने सुधा चंद्रन का बड़ा एग्जाम्पल पापा को देते हैं, वो मुझे भी यही कहते थे, सुधा चंद्रन को देखा है ना, उसके भी पैर नहीं है, एक्टिंग करती है, डांसिंग करती है। तो उनके माइंड में कहीं ना कहीं ये था कि टेक्नोलॉजी है, खड़े हो सकते हैं, जैसे जयपुर फूड्स उन्होंने देखे थे। मगर जब खुद पे आती है ना तो वो एकदम मरने जैसा हो जाता है उनके लिए। मगर वो हमेशा मतलब वो एक उम्मीद नहीं छोड़ी थी कि मेरे साथ कुछ हुआ है, पूरा सपोर्ट करते थे, बच्चों की तरह खाना खिलाना, देखना, हमेशा खुश रखना।
और उन्हें जैसे ये एक पास में दीदी थी तो वो meditation के लिए आती थी, कुछ कुछ बातें बताना कि बहुत सारे ख्याल आते हैं, तो उन्हें लगता था हाँ शायद उन मेरे से कोई बात करेगा तो मन हल्का होगा, meditation करेगी ब्रह्मा कुमारी से।
मेडिटेशंस भी कर रहे थे आप उस टाइम पे?
हाँ, मतलब वो एक प्रोसेस था, मतलब कभी ऐसे लाइफ में कभी meditation भी नहीं किया था। आ, हम अपने ही लाइफ में मतलब बचपन रहता है ना, जैसे जो जो आता रहता है लाइफ में उसके साथ ही उस फ्लो में ही जी रही थी। पढ़ना लिखाई करना, नौकरी मिल गई, वो एक जस्ट फेज स्टार्ट ही हुआ था कि हाँ अब मैं जी सकती हूँ। जैसे स्कूल जाते थे हम देखते थे ना यार उसके पास तो बड़ा घर है और वो बड़े स्कूल में जाता है, मैं कब जाऊँगी, मतलब रह, देख के लगता है ना एक अपने एक सपने अलग ही होते हैं कि मुझे भी वो वाली ड्रेस चाहिए, मुझे भी पिज़्ज़ा खाना है। तो जब ऐसा हुआ तो लगा कि
मेंटली काफ़ी शैटर्ड हो जाता है व्यक्ति।
मेंट शैटर्ड हो गई कि अब क्या होगा, मतलब
फिर फिर एक्सेप्टेंस कब आई आपके अंदर? कितना वक्त लगा ये एक्सेप्ट करने में कि यार ये अब हो गया है, अब मैं ज़िंदगी भर ऐसे नहीं रह सकती हूँ एक विक्टिम बन के, मुझे भी कुछ करना होगा। तो ये ये बदलाव, ये माइंड शिफ्ट कितने समय में आया?
आ, मुझे एग्जैक्टली दो साल लगे।
दो साल में एक्सेप्टेंस आई।
दो साल में एक्सेप्टेंस आई। कैसे, मतलब जब मैंने पहले तो ये सोचा कि आ, रहता है ना कि फाइनेंशियल पैसे होंगे तभी कुछ कर पाएंगे, तभी मैं कुछ खरीद पाऊँगी, तभी मैं टांग ले पाऊँगी, क्योंकि जो पैर है उसके लिए भी पैसे चाहिए, क्योंकि ये इंश्योरेंस में कवर नहीं होता है। तो मुझे पहले ये था कि मुझे वापस से ही नौकरी स्टार्ट करनी है, मैं कैसे ही करूँ। उसमें भी डाउट था कि मैं कैसे खड़ी होके कैसे ऑफिस तक पहुँचूँगी, क्योंकि मैं हैदराबाद में थी। फिर
तो नौकरी आपकी वापस ज्वाइन कर ली थी आपने सेम जगह पे?
फिर मैंने सोच हाँ सोचा ज्वाइन करने का। फिर फिर पेरेंट्स ने बोला अच्छा तू अपनी, मेरी सिस्टर की ग्रेजुएशन फिनिश हुई थी तो अपनी बहन को अपने साथ ले जा। तो फिर वो मेरे साथ आई। फिर मैंने ऑफिस ज्वाइन किया। आ, मैं जहाँ भी मतलब ऑफिस जाती थी वहाँ डॉक्टर के पास जाती थी, अपनी सिस्टर को लेके जाती थी, क्योंकि मेरे को लगा था अगर मैं बीच में कहीं गिर गई तो क्या होगा, कौन देखेगा। मतलब रहता है कि माइंड में एक्सेप्टेंस बिल्कुल भी नहीं आ रहा था कि कॉन्फिडेंस कि मैं अकेले बाहर जा पाऊँ। एक अंदर से डर सा बैठ गया था कि इतनी बड़ी लाइफ सिचुएशन में, क्योंकि कभी हमने देखा ही नहीं, मतलब मैंने अपनी लाइफ में ऐसा कभी देखा ही नहीं कि पैर कट जाए और जी सकते हैं। हाँ स्ट्रगल किया है बट फिर जब मैंने ऑफिस ज्वाइन किया, फिर ज्वाइन करने के बाद जब वहाँ पे और लोग मिले ना, उन्होंने मोटिवेट करना शुरू कर,
यानी एनवायरनमेंट में लोगों ने काफ़ी सपोर्टिव रहे, एक्सेप्टेंस थी।
सपोर्टिव रहा, क्योंकि एक तो मैं हैदराबाद में थी तो साउथ है, तो जो मेरे ऑफिस के मेट्स थे तो एक गर्ल्स को शायद अलग नज़रिए से भी देखते हैं, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। और जो मेरे फ्रेंड्स, जो भी मैनेजर वगैरह, शायद मैं लकी थी कि उनसे पूरा सपोर्ट मिला मुझे। और जो जब मैंने प्रोस्थेसिक कि मुझे एडवांस प्रोस्थेसिस लेना है, जैसे जयपुर फुट पूरा एक होता है और उससे लाइट वेट में भी प्रोस्थेसिस आते हैं कार्बन के, तो फिर ऑफिस में जो भी कलीग्स थे थोड़ा थोड़ा अमाउंट जोड़ा और जो ऑफिस के ही एक ट्रस्ट है उसमें से थोड़ा सा अमाउंट पुल किया, तो इनिशियल स्टार्ट के लिए मुझे ऑफिस से सपोर्ट मिला। और जब मैं लेग जहाँ पे लगवाने के लिए हैदराबाद में ही जाती थी, वहाँ पे जब मैं गई, वहाँ पे मैंने देखा कि किसी के हैंड नहीं है, लेग्स नहीं है, कोई देख नहीं सकता है। वो एक अलग जर्नी स्टार्ट हो गई जब मैंने लेग पे चलने के लिए ट्रीटमेंट वो जो स्टार्ट किया कि मुझे नाप देना है, लेग चाहिए, वॉक करना है। तो उस जर्नी में जब मैंने देखा कि यार ये लोग भी तो जी रहे हैं, तो जब ये जी सकते हैं तो मैं क्यों नहीं जी सकती। वो एक अंदर से आवाज़ सी आई, एक होप बन गई कि कि मैं भी खड़ी हो सकती हूँ, टेक्नोलॉजी है, आ, किरण तुम्हें करना चाहिए। तो फिर वहाँ से ही मैंने रनिंग में मुझे कॉन्फिडेंस आया।
रनिंग का कब आया ये? इस जर्नी में आप अब नया प्रोस्थेटिक लेग लग गया तो काफ़ी समय तो आपको इससे प्रैक्टिस करने में गया होगा, राइट?
राइट।
कितना समय लगता है इसमें जब आप पूरा अडेप्ट कर लेते हैं?
एक्सेप्टेंस एक बार आ जाए माइंड को तो हम कॉन्फिडेंसली रन कर सकते, वॉक कर सकते, क्योंकि पहला स्टेप था वॉक करना। मुझे वॉक करना ही नहीं आ रहा था कि जब मुझे सिखाया जा रहा था पैर आर्टिफिशियल लेग पहन के कि एक राइट लेग आगे रखो, लेफ्ट लेग आगे रखो, मैं नहीं रख पा रही थी। मतलब बच्चों को जैसे सिखाते हैं जब चलना शुरू करते हैं वैसे ही मुझे चलना, मैं अपने आप से कह रही हूँ किरण तुम पच्चीस साल की हो, चल नहीं सकती हो क्या, तुम्हें लेफ़्ट राइट नहीं पता? क्योंकि मुझे लगता था कि मैं गिर जाऊंगी, बैलेंस बिगड़ जाएगा, चोट लग जाएगी। फिर धीरे धीरे मतलब ये चीज़ें चलना, वॉक करना सीखा।
फिर वॉक करते करते जब डॉक्टर ने बोला कि अब तुम्हें रन करना है क्या, तो मुझे, मैंने बोला हाँ मुझे रनिंग करनी है, क्योंकि जब लोग कहते हैं ना तुम नहीं कर सकते, तो मुझे भी यही, जब मैं रिकवरी फेज़ में थी मुझे भी यही बोलते थे कि किरण अब तो जा, अब तो तुम कुछ कर नहीं पाओगी। जब मैं अपनी रिकवरी फेज़ में जब मैं गिर गई थी बाथरूम में, तब डॉक्टर के पास में गई थी, जब उन्होंने बोला था कि किरण सर्जिकल पिंस रह गई हैं पैर में, हम दोबारा ऑपरेट कर देंगे, बोन को भी शार्प कर देंगे। मैंने कहा दोबारा और ऑपरेशन थिएटर में मुझे नहीं जाना। मतलब हाँ सर कहते कि मेरे पैर में भी रॉड है, मैं नहीं भाग सकता, भागना ज़रूरी नहीं है। तो I was like I will run one day, when and how I don't know but I will. तो जब मुझे डॉक्टर ने पूछा कि तुम्हें भागना है, मैंने कहा हाँ मुझे भागना है।
फिर वॉकिंग के बाद में रनिंग भी चालू।
हाँ, फिर वॉकिंग के बाद रनिंग की डॉक्टर ने ही ट्रेनिंग।
क्यों भागना चाहती थी? क्या कुछ प्रूव करना था किसी को?
प्रूफ किसी को नहीं करना था, ये लड़ाई ना मेरी ही खुद की लड़ाई थी, क्योंकि जब जैसे मेरा पैर खोया ना तो कहना शुरू कर देते पैर चला गया अब ये कुछ नहीं कर सकती, चल भागना तो दूर की बात थी, ये चल सकती है या नहीं, क्योंकि भी ना वो लड़की को एक अलग से ही देखते। मैं, मैं मैंने भी नहीं सोचा था कि मेरे को तो चलना ही है, पर जब मुझे पता चला कि ऐसा कुछ है जिसे भाग सकते हैं, तो मैंने वो चीज़ ना अब ले ली, मतलब हाँ मुझे भागना है। उन्होंने बुलाया, ब्लेड ऑर्डर किया और जब आया तो उस पर भी टफ था बैलेंस बनाना। रनिंग मतलब पहले एकदम से मैं नहीं भाग पा रही थी, वो हाथ पकड़ पकड़ के रन कराते थे। फिर एक दिन जैसे ही भाग रही थी हाथ पकड़ के डॉक्टर का, तो उन्होंने हाथ छोड़ दिया। मैंने कहा मैं भाग सकती हूँ। फिर मैंने सोचा कि इस चीज़ को नहीं छोड़ना है, क्योंकि ये जब मैं सोचती थी ना कि इसका पैर कट दिया अब तो कुछ नहीं कर सकती, मैंने कहा नहीं अब तो मैं भाग के दिखाऊंगी।
क्या फीलिंग थी जब वो पहली बार हाथ छोड़ के आप भागे? What was your
मतलब मेरे माइंड में आया कि यार कैसे हो गया कि मैं भाग पा रही हूँ। मतलब अब मुझे ये था कि मुझे बस दस कदम ही नहीं भागने, मुझे और मतलब पाँच किलोमीटर का टारगेट लिया, उसके लिए ट्रेनिंग करी, मैंने पाँच किलोमीटर भी दौड़ लिया।
तो जो पहला मैराथन था आपका यही था वो?
हाँ,
पहला मैराथन कैसे आपने पार्टिसिपेट किया?
पहले मैराथन जब ब्लेड मिला तब हैदराबाद एयरटेल मैराथन एक बड़ा मैराथन होता है, तो उसमें डॉक्टर ने बोला कि जाओ फाइव किलोमीटर रन करो।
सभी उसमें blade runner होते हैं या everybody is allowed?
Open to all.
Open to all है।
हाँ, नॉर्मल होते हैं, डिसेबल लोग होते हैं, व्हील चेयर वाले भी होते हैं। तो उन्होंने बोला कि जाओ पार्टिसिपेट करो। मैंने पाँच किलोमीटर, मैंने कहा यहाँ तो दस किलोमीटर भी, क्योंकि बॉडी क्योंकि पेन करने लगती, लोड एक तरफ ले रहे हैं, स्क्रैचेस आ रहे हैं। मगर उन्होंने बोला ठीक है तुम जाओ और करो। फिर हमने ग्रुप बनाया, एम्पुटीज, कुछ लोगों का हैंड भी नहीं था, दोनों लेग्स नहीं थे, तो हम लोग गए। और जब हमने स्टार्ट किया, हमें पता था कि हम नहीं कर सकते, मगर सबने मिलके एक दूसरे को मोटिवेट किया, वो पाँच किलोमीटर फिनिश कर दिया।
क्या बात है।
वो जब पाँच किलोमीटर जो फिनिश लाइन क्रॉस करी, मतलब क्या पाँच किलोमीटर कर लिया, मतलब जो खुशी आ रही थी ना, जो आसपास के लोग जो आके डॉक्टर आए, जो प्रोस्थेटिक सर थे, वो आके कॉन्ग्रेचुलेट करते, हम एक दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे, और नॉर्मल लोग थे आके कि मतलब वो कहते हैं ना कि you stand taller than us, कि हम तो सोचते ही रह जाते हैं तुम लोगों ने पाँच किलोमीटर कर लिया। तो वहाँ से ना एक पुश मिल गया कि ना जब देखा कि और लोग भी, जैसे शायद हमारी डिसेबिलिटी मेरी विजिबल है, बट हर एक के पास एक अपनी प्रॉब्लम है। फिर वो आके जब अपनी प्रॉब्लम शेयर करते थे कि मेरे साथ भी ऐसा एक्सीडेंट हुआ था, मुझे इतना टाइम लगा रिकवर करने में, तब वो लोग अपनी प्रॉब्लम शेयर करने लग गए, तो खुद की प्रॉब्लम छोटी लगने लगी। मैंने कहा शायद टेक्नोलॉजी की वजह से मैं एटलीस्ट खड़ी तो पा रही हूँ, जो मुझे मेरे अपने काम करने में वो तो कर पा रही हूँ। तो ये चीज़ों ने ना देखने का लाइफ ही चेंज कर दिया। वो एक वक्त था कि रूम में बंद थी, जब मैं सोचती थी कुछ नहीं कर पाती थी, पर आज का टाइम है कि I am totally different person, एक बहुत एक स्ट्रॉन्गर एंड कॉन्फिडेंट कि लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी और प्रॉब्लम्स उन्हीं के पास आती हैं जो उन प्रॉब्लम से पे कुछ झेल के खड़ा हो सकता है। तो शायद उस रात को मैं कुछ भी हो सकता था, मैं मर भी सकती थी।
कई बार लोग मर जाते हैं, दोनों हाथ पैर कट जाते हैं, पैरालाइज हो जाते हैं। तो एक बात मैं कहता हूँ कई बार कि many times the most beautiful gift of your life comes in ugly packaging.
कई बार खूबसूरत तोहफे गंदी पैकेजिंग में आते हैं, तो कई बार वो इवेंट इतना उस समय दुर्घटना लग रही होती है, गंदा लग रहा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं उस इवेंट में से कुछ ऐसी स्ट्रेंथ हमारे अंदर ग्रो हो जाती है कि वो हमसे कुछ ऐसा काम करवा जाती है जो शायद हम नॉर्मल रहते तो नहीं कर पाते।
ये आपने सही बोला, क्योंकि उस रात कुछ भी हो सकता था, बट मैं सर्वाइव्ड। आज मेरे पास एक पर्पस है, मतलब जो कि एक रनिंग ने दिया है, वही एक मेरी पहचान है, वही एक मेरी स्ट्रेंथ है, इसीलिए मैं आपके साथ हूँ।
कहते हैं ना, पेन अनलॉक्स पर्पस। कई बार पेन ही पर्पस को खोल देता है आपके जीवन में।
क्योंकि इस जर्नी में लोग ऐसे मिले हैं, क्योंकि जब मेरे साथ हुआ था शायद कोई ऐसा नहीं था कि जो मुझे आके बताए कि life is still beautiful, still you can go, you live your dreams, तुम्हें पैसा कमाना है, कहीं घूमना है, कहीं जाना है, ये आके कोई नहीं बोलता था। सब यही कहते थे बेचारी बेचारी लड़की। बट आज अगर मेरे को पता चलता है कहीं पे ऐसा किसी का हाथ कटा है, पैर है, तो मैं मैं उनको जाके जब मिलती हूँ ना, तो मैं बताती हूँ कि ये तो एक बस हिस्सा था जो गया, क्योंकि जो भी हुआ फेट था, डेस्टिनी थी, कुछ हम कुछ नहीं कह सकते थे, जो होना था वो हो गया, हमें अब आगे का देखना है। तो वो चीज़ जब एक्सेप्ट कर लेंगे, जब वो खुद हमें देखते हैं कि हाँ यार, जब ये लोग, जब किरण कर सकती है तो मैं क्यों नहीं कर सकती। तो हैदराबाद में जब मैं थी, जब बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था वहाँ पे, तो हॉस्पिटल में जाके ऐसे लोगों से हम मिले थे, तो वहाँ पे ना एक उम्मीद बन जाती है। टाइम लंबा लगता है, मुझे दो साल लगे, शायद उसको थोड़ा कम टाइम लगेगा, क्योंकि हम जब रियल में किसी से मिलते हैं, बात करते हैं, वो एक्सपीरियंस किया होता है कि हम अगर ऐसा करेंगे, अगर हम लेग को ट्रेनिंग जाके सेंटर यहाँ पे यहाँ पे जाके ये चीज़ें अवेलेबल हैं, कुछ भी है, काउंसलिंग चाहिए, जैसे स्टम्प में जैसे जब ट्रेनिंग करते हैं तो वेट लॉस होता है, कैसे करना चाहिए, तो हम वो एक टुगेदर एक ग्रुप बना के हम लोग मोटिवेट करते हैं, इनकरेज करते हैं, ताकि अब वो अपनी ज़िंदगी में ये ना सोचे कि ज़िंदगी यहाँ ख़त्म हो गई है, ज़िंदगी वहीं से हमारी शुरू हुई है। तो वो एक स्टेप हमें ही खुद ही लेना है।
सो, आपका जब एक्सीडेंट हुआ था आप मैरिड नहीं थे, तो मैरिज में क्या चैलेंजेज आए, क्या तकलीफ़ें आती थी कि बिकॉज ऑफ दिस थिंग क्या रिजेक्शंस मिलते थे, या लव मैरिज हुआ, अरेंज मैरिज हुआ, व्हाट हैपेंड?
हाँ, वो एक स्टेज थी जहाँ पे अलायंसेस देख रहे थे मेरे पेरेंट्स और ऑलमोस्ट फिक्स भी था, बट जब उन्हें पता चला कि ऐसा हो गया है तो उन्होंने मना कर दिया।
तो यानी एंगेजमेंट हो रखी थी आपकी उस टाइम पे?
एंगेजमेंट नहीं हुई थी मतलब बात बात चल रही थी आ, आ, हाँ चल रही थी कि वहाँ पे लैंड है मतलब वहाँ से करना है।
बट बात चल रही थी। अरेंज मैरिज में बात चल रही थी ओके।
बट बाद में बुआ है मेरी उन्होंने बताया कि वो तो मना कर रहे हैं अब। बट उन्हें ये नहीं पता था कि किरण दोबारा अपनी नॉर्मल लाइफ दोबारा जी सकती है। तो ठीक है रिजेक्शंस आए मैरिज रिजेक्शंस करियर में बहुत सेटबैक आया मेरा। अ, खुद को मेंटली और फिज़िकली स्ट्रॉन्ग करने में भी बहुत टाइम लगा।
मैरिज कितने दिनों बाद, कितने इस इंसिडेंस के कितने साल बाद हुई मैरिज?
आफ्टर थ्री इयर्स मतलब मेरे फ्रेंड ही हैं वो वी वर फ्रेंड्स मेरी लव मैरिज है।
अच्छा, क्या बात है।
He gave me offer like do you want to marry me I was like क्योंकि मुझे पता है कि शायद मुझे इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा क्योंकि हमारी सोसाइटी में इन चीज़ों को एक्सेप्ट नहीं करते हैं।
तो लव मैरिज की एक्सेप्टेंस थी आपकी सोसाइटी में, आपके घर में?
हाँ मेरे घर में नहीं थी, मुझे पता है कि एक्सेप्ट नहीं करेंगे। बट ये था, कहीं ना कहीं ये फील था कि यार ये जो प्रॉब्लम जो पैर वाली अब खड़ी हो गई हूँ तो शादी भी एक्सेप्ट कर लेंगे। मतलब वो एक उम्मीद थी। हमारी लव मैरिज है, फिर पेरेंट्स थोड़े नाराज़ थे।
अच्छा, तो शुरुआत में पेरेंट्स ने हाँ नहीं बोला था?
हाँ नहीं बोला था, वो अपर कास्ट का है, हम लो लोअर कास्ट के हैं तो एक्सेप्ट नहीं किया था बट स्लोली ग्रेजुअली दो साल बाद
आपके पेरेंट्स या उनके पेरेंट्स की बात कर रहे हो?
मतलब दोनों तरफ़ से, दोनों तरफ़ से था।
दोनों की पेरेंट्स ही नहीं थी एक्सेप्टेंस।
उनकी तरफ़ से थोड़ा ज़्यादा था, मेरे पेरेंट्स थोड़ा हाँ मतलब मान गए कि चलो ठीक है, शायद उसका टांग गया है, शायद उसे इससे अच्छा कोई नहीं मिलता, या तो वो सोसाइटी में ही मुझे ऐसा ही लड़का मिलता जिसका कोई अंग मतलब पैर नहीं है या हाथ नहीं है। क्योंकि हमारी सोसाइटी जिस एनवायरनमेंट में हम बड़े हुए हैं तो वहाँ एक्सेप्ट नहीं करते। बट आज सब लोग खुश हैं मतलब मेरे पापा रिलेटिव्स इनकी फैमिली ने भी एक्सेप्ट कर लिया है। और I have two beautiful kids so I am living my life normal like a normal person
तो इस पूरी जर्नी में कौन सी प्रैक्टिसेस ऐसी रही जिन्होंने आपको मेंटली स्टेबल रखा? एक तो आप meditation का बात कर रहे थे, फिर आपने कहा कि आप आसपास का एनवायरनमेंट भी था जो बहुत ज़रूरी था, और कुछ आपने क्या किया अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को बनाए रखने के लिए?
right राइट। मेंटल स्ट्रेंथ के लिए हाँ meditation, योगा और रनिंग, मैंने ये चीज़ें तो बिल्कुल छोड़ी नहीं जब एक बार शुरू की। इसके साथ ये था कि अपने जैसे लोगों से ही मैं जुड़ के रहती थी, मतलब हम काउंसलिंग करते थे कि एक दूसरे की कि यार मेरे पैर में ना एक तरफ स्वेलिंग आ गई है तो उस आ, मतलब कैसे ठीक करना चाहिए। तो कुछ ट्रिक्स होती हैं कि हम मसल को एक तरफ से पुल करेंगे तो वहाँ पे लोड कम आएगा। तो ये चीज़ें हम लोग आपस में काउंसलिंग करना, इससे एक बहुत बड़ा पॉइंट ये था।
सपोर्ट ग्रुप जिसे कहते हैं, एक तरीके से एक सपोर्ट ग्रुप बन गया आप लोगों का।
सपोर्ट सपोर्ट हाँ जी। और फिर हम ये साइकिलिंग और स्विमिंग सीखी ग्रुप ग्रुप में ही।
तो ये ग्रुप कहाँ पे होता है? ये व्हाट्सएप पे बना रखा है आप लोगों ने? अगर कोई और हो सकता है ज्वाइन करना चाहे इस पॉडकास्ट को देख के, जो इन्हीं सिचुएशन से गुजर रहा हो, तो ये ओपन ग्रुप है, प्राइवेट ग्रुप है, कहाँ पे आप ये ग्रुप रखते हैं?
ये जो इनिशियली ग्रुप था, आ, मतलब जब मैं हैदराबाद में थी जब हम ज़्यादा एक्टिव थे। अभी एक फाउंडेशन है लाइक मेरे जैसे ही टिंकेश फाउंडेशन, मैं उनसे कनेक्टेड हूँ। तो हमारा एम यही है कि इस जो भी डिसेबल लोग हैं उनको मेंटलिटी ट्रेनिंग देना, मतलब कैसे जब ऐसे चैलेंजेस आए।
तो मेंटल स्ट्रेंथ और रेजिलियंस कैसे डेवलप,
हाँ, तो अभी मैं उनके साथ ही कनेक्ट हुई हूँ। टिंकेश found Tinkesh Kaushik, he is in Goa, तो I will connect with him, it's very good for.
क्या नाम बताया? Tinkesh. Okay okay.
अभी वो एवरेस्ट बेस कैंप जाके आए हैं।
सो अभी अपने आप को फोकस्ड और मोटिवेटेड रहने के लिए करंटली आप क्या प्रैक्टिसेस करते हो?
करंटली जो मेरा on regular meditation half an hour meditation देना है, अगर मैं वो एक हाफ एन आवर meditation और वीकली एवरी संडे और सैटरडे साइकिलिंग ग्रुप है, हम साइकिल करते हैं और संडे को रन, शॉर्ट रन्स या फिर कोई मैराथन होता है उसमें पार्टिसिपेट करती हूँ। तो उसे मैं मेरा ये रहता है कि वीकली meditation योगा स्ट्रेंथ करके फिर सैटरडे संडे में अपने ग्रुप के साथ, स्मॉल ग्रुप्स हैं, मतलब ये ग्रुप्स ऐसे नहीं है सिर्फ डिसेबल है, इसमें नॉर्मल लोग ही मोस्टली रहते हैं। स्मॉल ग्रुप्स एक पॉइंट मीटिंग पॉइंट बना लेते हैं, वहाँ पे आके हम मिलते हैं और साइकिलिंग और रनिंग करते हैं।
लवली, ब्यूटीफुल,
या जैसे वंदना है, हम लोग वीकेंड्स पे जाते, साइकिलिंग ग्रुप है, जाके साइकिल वन आवर करके आ जाने।
बहुत बढ़िया।
सो, अभी आपका रनिंग में करियर कहाँ पे क्या क्या माइलस्टोन आपने अभी तक अचीव किए हैं? एक तो आपने फाइव किलोमीटर वाला मैराथन आपने रन किया, उसके अलावा भी और क्या क्या कर रहे हैं आप?
फाइव किलोमीटर तो मैंने किया रनिंग में, जब मैंने फाइव किलोमीटर फिनिश किया, फिर टेन किया, तो उसके बाद था नेक्स्ट क्या करना है। फिर मैंने चैलेंज किया ट्वेंटी वन किलोमीटर करने के लिए। फिर मैंने ट्वेंटी वन किलोमीटर की ट्रेनिंग करी और मैंने six half marathons twenty one kilometre के किए। जो मेरा बेस्ट, जब मैंने ट्वेंटी वन किलोमीटर किया था वो थ्री आवर्स थर्टी आवर्स में किया था। फिर जो मेरा बेस्ट था वो two hours forty five minutes में मैंने फिनिश किया।
Two hours forty five minutes twenty one kilometre आपने किया है।
Right.
क्या बात है,
मुश्किल होता है, मतलब जब हम अपने आप से वो जीत जाते हैं। जब मैंने वो फिनिश किया तो मुझे लगा कि अब मैं कुछ भी कर सकती हूँ। Twenty kilometre is nothing, but हाँ, it's all in the mind कि अगर हम अपने माइंड को सेट कर लेते कि मुझे ये टारगेट करना है तो करना है। अब मेरा यही एक सपना है कि मुझे फोर्टी टू किलोमीटर का ट्रेनिंग करके मुझे फोर्टी टू किलोमीटर करने हैं, फुल मैराथन।
क्या बात, क्या बात है, बहुत बढ़िया।
तो I am working on it. So
जो लोग शायद आप जिस जर्नी से निकल गई एक्सेप्टेंस के साथ, हो सकता है इस पॉडकास्ट को कई ऐसे लोग देख रहे हों जो अभी उस पेनफुल सिचुएशन में है, तो ऐसे लोगों के लिए आप कुछ दो तीन मैसेज दे सकें, कुछ लेसन उन्हें दे सकें, तो what you will give?
मैं यही कहूँगी कि प्रॉब्लम्स आएंगी मगर हमको ही खड़ा होना है। वो एक रहता है ना कि जैसे जब प्रॉब्लम आई तो मैंने गिव अप नहीं किया कि मुझे पता है कि मुझे खड़े होना है, तो वो नेवर गिव अप का एटीट्यूड कभी नहीं छोड़ना है। अगर शायद मैं उस टाइम गिव अप कर देती तो शायद मैं आज खड़ी नहीं हो पाती और india की फर्स्ट वुमेन blade runner नहीं बन पाती। और जो भी चैलेंजेस आए उनको अपने अपॉर्चुनिटीज़ में कन्वर्ट करो। जैसे जब भी चांस मिले, मुझे नहीं पता था कि मैं साइकिलिंग भी कर सकती हूँ, मुश्किल था बैलेंस करना साइकिल पे, बट मैंने 200 kilometre longest cycling in a day किया है। तो जब भी चांस मिले, जो भी चैलेंजेस मिले, उनको अपॉर्चुनिटीज़ में ज़रूर कन्वर्ट कीजिए। लाइफ इज़ ब्यूटीफुल. जब भी कोई प्रॉब्लम आए प्लीज़ शेयर, मतलब एक्सप्रेस करो, कनेक्ट हो। जब हम दूसरों के साथ कनेक्ट करेंगे तभी पता चलेगा कि उसका सॉल्यूशन क्या है, कि उसको अपने तक नहीं रखना है। जब हम बाहर जाके कन, दूसरों से मिलेंगे तो हमें वो चीज़ें पता चलेंगी कि this is not end, life is beautiful. So losing a part of body doesn't mean Life is end. You can stand up and move forward and achieve your dreams.
बहुत बढ़िया आपने मैसेज दिया। Very inspiring story Kiran, and I am sure that people are going to love this conversation and they will be inspired by it. And now we will do one rapid fire.
Oh, okay.
Favorite dish?
हाँ, rajma chawal.
One word that describes you best.
Kind.
सबसे फेवरेट एथलीट मूवी?
Chak De India.
सबसे फेवरेट एथलीट?
मानसी जोशी।
एक चीज़ जिसके बिना आप बिल्कुल जीवित नहीं रह सकती?
स्माइल।
सोशल मीडिया के बारे में क्या थॉट्स हैं?
Uh, मैं यही कहूँगी कि social media is the platform. What I am today it has given by social media कि कॉर्पोरेट्स में जाना या फिर एनजीओ से कनेक्ट होना या फिर लोगों से कनेक्ट करना, मुझे सोशल मीडिया ने बहुत हेल्प किया है। उसकी ही वजह से मैं दूसरी सिटीज़ में जाके मैं घूम पाई हूँ, मुंबई, बैंगलोर, चेन्नई। तो it's all because of social media. I get invites from the different cities and I go out.
Favourite way to relax after practice?
Beach. <laughs>
If you could have any super power तो वो क्या होगी?
To fly own helicopter.
If you could run along alongside anyone, who would it be? कोई भी हिस्टोरिकल फिगर जिसके साथ आपको दौड़ लगानी हो, कौन होंगे वो?
Favorite person with my mom.
One goal you are currently working towards?
To run uh, full marathon.
Full is 42 kilometer as you said.
42 kilometer, yeah.
Favourite childhood memory?
दूसरों का लंच बॉक्स खाना।
Favourite marathon in India?
Uh, Mumbai.
Favourite type of exercise beside running?
Lunges.
अगर आप एक blade runner ना होते तो क्या कर रहे होते?
चूल्हा फूक के रोटी बना रही होती।
If you could learn any one skill today, what would it be?
मेरे को ना अपनी कहानी, I want to give my story to the whole world.
Best piece of advice जो आपको इस जर्नी में मिला?
कि अपनी बातों को अपने दिल से बाहर निकालो।
मोस्ट एडवेंचरस थिंग जो आपने अभी तक की है?
My marriage.
सबसे फेवरेट ऐप कौन सी है आपके फ़ोन पे?
स्ट्रावा।
स्ट्रावा।
हाँ, running app which track the activities.
अगर किसी के साथ लाइफ स्वैप करने का मौका मिले एक दिन के लिए तो किसके साथ करेंगे?
मतलब I want to be a idol.
जो आप हैं शायद वही आप रहना चाहती हैं।
Right, yes.
ठीक है। एक चीज़ जो आपके बकेट लिस्ट में है जो आप अचीव करना चाहती हैं?
To go to the Boston, Boston run.
Boston run.
To represent India.
सबसे फेवरेट इंस्पिरेशनल कोट क्या है आपका?
Live life to the fullest. और you don't need limbs to fly.
वाह।